नमस्कार दोस्तों, देश भर में जितने भी सहारा इंडिया के निवेशक हैं उनके लिए बड़ी खबर refund portal CRCS refund portal से देखने को मिल रही है। अगर आपका भी पैसा सहारा इंडिया में फंसा हुआ है तो आपको यह खबर पूरा पढ़ना चाहिए। आपको बता दें कि Sahara India refund portal, Sahara India refund portal के माध्यम से जो भी लोग अपने पैसे के लिए फिल्म कर चुके हैं और अभी तक उनका पोर्टल पर क्लेम करने के बावजूद भी पैसे वापस नहीं मिले हैं, उनके लिए यह खबर बहुत ही महत्वपूर्ण है। sahara refund पोर्टल के माध्यम से लोगों को सूचित किया गया है। आइए जानते हैं पूरी खबर विस्तार से। दरअसल sahara refund पोर्टल के माध्यम से लोगों को सूचित किया गया है कि अभी वर्तमान समय में लोग sahara refund पोर्टल पर दस हजार रुपये ही नहीं बल्कि एक लाख रुपए से पाँच लाख रुपए तक राशि के लिए रिजर्वेशन कर सकते हैं और इसके लिए सबमिशन को स्वीकार किया जा रहा है। एक लाख के रिफंड पर 45 कार्य दिवस के भीतर कार्रवाई किया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि सहारा इंडिया में देश भर में लगभग 10 करोड़ लोगों ने पैसे इन्वेस्ट किए हैं। सभी लोग बहुत ही बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं कि उनका पैसा रिफंड वापस कब होगा। सहारा इंडिया विभिन्न स्कीम को लॉन्च किया था, जिनमें से चार स्कीम में जिन लोगों का पैसा इन्वेस्ट है उनका पैसा सरकार वापस करने जा रही है। Sahara credit cooperative society limited, stores multipurpose cooperative society limited, Hamara India credit cooperative society limited, Sahara and universal multipurpose society limited. अगर आपका भी पैसा सहारा इंडिया में एक लाख रुपए तक बसा हुआ है और अभी तक आपका पैसा वापस नहीं मिला है तो आप क्लेम कर सकते हैं। आवेदन 14 मई 2024 सेकंड शुरुआत हो चुका है। इसके लिए ऑनलाइन आवेदन भी स्वीकृत किया जा रहा है। अगर आप sahara india refund portal के माध्यम से एक लाख रुपए के लिए क्लेम करते हैं तो आपका यह पैसा 24 दिन के लिए आपके बैंक अकाउंट में प्रेषित किया जाएगा। इसके अलावा सहारा इंडिया परिवार में अगर आपका पैसा पाँच लाख तक फंसा हुआ है तो आप इंडिया रिफंड पोर्टल रिजर्वेशन के जरिए यह पैसा 24 दिन के भीतर प्राप्त कर सकते हैं। सहारा इंडिया से पैसा रिफंड पाने के लिए सबसे पहले आपको sahara india refund portal पर विजिट करना होगा। यहाँ पर आपको होम पेज पर जमा करता पंजीकरण के विकल्प नजर आएंगे, यहाँ पर क्लिक करें। उसके बाद एक नया पेज खुलेगा जहां पर आपको अपना आधार नंबर और आधार नंबर से जुड़ा हुआ मोबाइल नंबर को दर्ज करना होगा। अब ओटीपी प्राप्त करने के विकल्प पर क्लिक करना होगा। इसके बाद आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी ओटीपी भेजा जाएगा, उसे यहां डालकर वेरीफाई करें। उसके बाद आपको रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया पूरा करना होगा। फिर रजिस्ट्रेशन का प्रक्रिया पूरी तरीका से पूरी होने के बाद जमा करता लॉगिन विकल्प पर क्लिक करें। अब आपके सामने एक नया पेज खुलेगा जहां पर आपको अपना आधार कार्ड के अंतिम चार अंक डालने होंगे। इसके बाद आपको आधार कार्ड आधार कार्ड से जुड़ा हुआ मोबाइल नंबर को डालना होगा। अब कैप्चा कोड दर्ज करें और ओटीपी प्राप्त के विकल्प पर क्लिक करें। अब आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, फिर आपको यहां दर्ज करना होगा।
उसके बाद आपके स्क्रीन पर अपनी जन्मतिथि नजर आ जाएगी। इसके साथ ही बैंक की डिटेल्स भी आपके यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। सभी जानकारी पढ़ने के बाद शर्तों को पढ़कर मैं सहमत हूं कि बॉक्स पर टिक मार्क करें और अगले स्टेप की ओर बढ़ें। अब यहाँ पर आपको डिपॉजिट सर्टिफिकेट के साथ क्लेम रिक्वेस्ट फॉर्म को भरना होगा। इस क्लेम रिक्वेस्ट में फॉर्म में आपसे कई प्रकार की जानकारियां पूछी जाएगी। आपको ध्यानपूर्वक यहां पर सभी जानकारी को भर देना होगा। इसके बाद आपको अपना एक पासपोर्ट साइज फोटो इस क्लेम लेटर पर देना होगा। इसके साथ ही सिग्नेचर भी करना होगा। इसके बाद इस क्लेम लेटर को आपको अपने स्कैन करके दोबारा से पोर्टल पर अपलोड कर देना है। जब प्रक्रिया सक्सेसफुल कंप्लीट हो जाएगा तो आपको एक कंफर्मेशन मैसेज प्राप्त हो जाएगा। यह प्रक्रिया कंप्लीट होने में 45 दिन लग सकते हैं। सहारा इंडिया में फंसा हुआ पैसा वापस आपके अकाउंट पर मिले।